नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरी चैनल Civil Engineering Forum में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं on 10 most common problems in any air conditioner, मतलब ज़्यादातर कोई भी air conditioner में होने वाले प्रॉब्लम्स के बारे में। तो अगर आपको लगता है कि आपके air conditioner में कुछ खराबी है तो इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि ज़्यादातर कोई भी AC में ये मैंने जो 10 प्रॉब्लम्स दिखाए हैं उनमें से ही कोई ना कोई प्रॉब्लम निकल के आता है। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट किए हम जल्दी से शुरू करते हैं AC में होने वाले प्रॉब्लम नंबर वन से। तो ये है ड्रिपिंग और लीकिंग वाटर। तो ये एक air conditioner में पाया जाने वाला सबसे कॉमन प्रॉब्लम है जिसमें हमारे split AC के indoor unit से पानी टपकता है। तो चलिए देखते हैं ये indoor unit से पानी क्यों टपकता है और दीवारों में अंदर की तरफ नमी क्यों दिखाई पड़ती है और इसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो एक तो ये AC इंस्टॉलेशन के वक्त अगर ड्रेन पाइप ठीक से नहीं लगा तो हो सकता है इस ड्रेन पाइप की वजह से कहीं और पे indoor unit में ही पानी इकट्ठा होना शुरू हो जाता है और दीवारों से शुरू होते हुए नीचे उतरता है। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि जब AC का इंस्टॉलेशन चल रहा है तब इसके indoor और outdoor unit को कनेक्ट करते हुए एक कॉपर ड्रेन पाइप जॉइंट आता है, उसे नट बोल्ट से ठीक से टाइट करना है, कुछ इस तरह से कि उसमें लीकेज ना हो। फिर अगर ड्रेन पाइप ठीक से लग तो गया है पर यह कचरा फंसने के कारण ब्लॉक हो जाता है और पानी अंदर आने लगता है। तो इसलिए इसे हर सर्विस पे आपको ड्रेन पाइप ज़रूर चेक करवाना है। और कई बार क्या होता है कि ये ड्रेन पाइप बाहर डायरेक्ट सनलाइट की वजह से सड़ सा जाता है और यह जॉइंट से ब्रेक होने लगता है। तो इसलिए हमें इस ड्रेन पाइप को जब हम सर्विस करवाते हैं तो हर दो या तीन साल पे इसे चेंज करवा देना है। अगर आप ये फॉलो करते हैं तो आपको AC के indoor unit से पानी टपकने की समस्या कभी नहीं होगी। फिर दूसरा जो कॉमन प्रॉब्लम है जो कि कोई भी AC में पाया जाता है वो है टू मच नॉइस। ये प्रॉब्लम एक तो ज़्यादातर बेस्ड है air conditioner ब्रांड्स पे। टॉप सेलिंग ब्रांड्स की अगर हम बात करें जैसे कि O General, Mitsubishi, Daikin, Samsung, LG या फिर पैनासोनिक, तो ऐसी अच्छी वाली ब्रांड के AC अगर हम यूज़ करेंगे तो इसमें 50 डेसिबल से कम आवाज़ indoor unit से निकल के आती है। तो मतलब 50 डेसिबल की लिमिट है, जिससे ज़्यादा अगर आपका indoor unit आवाज़ करेगा तो आप कंफर्टेबल फील नहीं कर पाओगे। और कई बार क्या होता है कि ये जो ब्रांड्स मैंने बताई वो जब आप लगाते हैं तब साइलेंट होते हैं, पर तीन या चार साल में इससे भी आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। ऐसा इसलिए हो सकता है कि आपने AC को टाइमली सर्विस नहीं किया होगा और indoor unit में फिल्टर नेट क्लीन नहीं की होगी। इसलिए क्या होगा कि आपके indoor unit का जो ब्लोअर फैन है उसकी एफिशिएंसी कम हो जाती है और उसे घूमने के लिए पावर तो ज़्यादा लगेगा ही, पर इसके साथ साथ वाइब्रेशन की वजह से आवाज़ भी करेगा ये। तो ये indoor unit फ़ैन को सर्विस कराना बेहद ज़रूरी है और हर तीस दिन पे indoor unit में जो फिल्टर नेट लगी है उसे भी वॉश करके सब कचरा निकालना है। या फिर एक वजह ये भी हो सकती है कि एक्चुअली आपको जो आवाज़ सुनाई दे रही है वो outdoor unit के कंप्रेसर फैन से आ रही है, जो कि आपकी विंडो के पास लगा हुआ है, और क्योंकि आपकी विंडो साउंड प्रूफ नहीं है ये आपको अंदर तक सुनाई दे रहा है।
तो इसमें मतलब आपके AC का कोई फॉल्ट नहीं है, पर आपको जो करवाना है वो है आपकी विंडो का साउंड प्रूफिंग। विंडोज़ अगर ठीक से बंद हो जाती है तो आपका रूम या फिर आपकी ऑफिस जो है वो साइलेंट हो जाएगी। फिर हमारा थर्ड AC में पाए जाने वाला कॉमन प्रॉब्लम है gas leakage. कई बार क्या होता है कि आपका AC स्टार्ट हो जाता है, फिर indoor unit blower fan, outdoor unit fan, compressor सभी चीज़ें ठीक से वर्क कर रही है, पर फिर भी indoor यूनिट से गर्म हवा आ रही होती है। तो दिस may be because copper coils में रेफ्रिजरेंट गैस जो होता है वो किसी फॉल्ट की वजह से लीक होकर ख़त्म हो गया हो सकता है, और अगर इसमें कोई लीक नहीं है तो यह गैस कभी ख़त्म नहीं होगा, यह लाइफ टाइम चलेगा और इसे रिफिल करवाने की ज़रूरत नहीं होगी। या तो ये लीकेज कॉपर कॉइल्स के जॉइंट्स में कोरोजन की वजह से हो रहा होगा, या इसमें पहले से वाल्व्स ठीक से फिक्स नहीं हुए होंगे जब आपने AC लगवाया, तो इस वजह से आपको हर साल इसे रिफिल करवाना पड़ता है। तो मतलब हमें ये लीकेज आइडेंटिफाई करना है और इसे ठीक करवाना है। सबसे आसान तरीका जो है इस लीकेज को आइडेंटिफाई करने का वो है इसकी स्मेल जो है वो कुछ अलग होगी, आपको indoor यूनिट से आ रही हवा से ये पता लग जाएगा। तो अगर आपको थोड़ी सी भी भनक लग जाती है कि इसमें gas leakage है तो टेक्नीशियन को बुला करके इसे ठीक करवाना है, क्योंकि ये गैस हमारी हेल्थ के लिए भी हैजार्डस हो सकता है। फिर फोर्थ कॉमन प्रॉब्लम है नॉट ब्लोइंग एयर। तो ये एक air conditioner में पाए जाने वाला आम प्रॉब्लम है जहाँ पे AC चालू करने पे एयर ही नहीं ब्लो हो रही है। तो इस प्रॉब्लम को ट्रबल शूट करने के लिए सबसे पहले आपको AC के वेंट्स चेक करने हैं। अगर ये अंदर और बाहर के वेंट्स ठीक से ओपन हो रहे हैं तो दूसरा स्टेप है आपको AC के फ्लैप्स ओपन करके इसका फिल्टर नेट निकालना है और इसे वॉश करके पूरा कचरा निकालना है। ये हमारे रूम के अंदर की हवा को फिल्टर करता है। अगर ये पूरा चौक हो जाता है तो हवा को अंदर ठीक से फिल्टर नहीं कर पाएगा और पूरी हवा ब्लॉक हो जाएगी। फिर भी अगर indoor यूनिट से एयर ब्लो नहीं हो रही है तो indoor यूनिट का ब्लोअर फैन चेक करवाना है कोई प्रोफेशनल से। आप खुद भी ये पता कर सकते हैं indoor यूनिट वेंट्स के पास अगर आप थोड़ी सी भी आवाज़ सुन सकते हैं तो इसका मतलब है कि आपका ब्लोअर फैन जो है वो वर्क कर रहा है। देन फिफ्थ कॉमन प्रॉब्लम है स्टेटस लाइट ब्लिंकिंग। तो क्या आपके air conditioner में अचानक से कॉन्स्टेंटली कोई लाइट ब्लिंक होना शुरू हो गई है? तो इसे इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि स्टेटस लाइट ब्लिंकिंग का मतलब है कि आपका AC कोई ना कोई परफॉर्मेंस इश्यू फेस कर रहा है। हो सकता है आपको लगता हो AC ठीक से काम कर रहा है, पर ये आगे जाके आपके लिए इश्यू क्रिएट करेगा ही करेगा। या तो इसमें कोई इलेक्ट्रिकल इश्यू है, या फिर कोई इसका पार्ट ख़राब हो चुका है, या फिर किसी चीज़ को इमीडिएट रिपेयर की ज़रूरत है। तो मतलब इसे बिना इग्नोर किए आपको टेक्नीशियन बुला के इस इश्यू को बढ़ने से पहले AC को इंस्पेक्ट करवाना ज़रूरी है। फिर सिक्स्थ है एरर कोड्स। ठीक स्टेटस लाइट की तरह कुछ ब्रांड्स के AC एरर कोड्स दिखाते हैं। अगर इसमें कोई खराबी पाई जाती है, जैसे आप अपने कार के मीटर में एरर कोड्स देख सकते हैं, like engine overheat, seat belt, headlight, gear suggestion, तो वैसे ही AC में भी नंबर्स या लेटर्स के फॉर्म में आपको एरर कोड्स दिखाई देंगे। और आप या तो इंटरनेट या AC की मैनुअल से ये कोड किस लिए है इसे चेक कर सकते हैं। Like error code for refrigerant coolant empty, issue with compressor, condenser service का कोड अलग रहता है, capacitor रिप्लेस और यहाँ तक कि फ़िल्टर क्लीन का भी कोड दिखाई दे सकता है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ हम बोल सकते हैं जिससे आपका AC सेल्फ डायग्नोसिस हो जाता है। फिर सेवन्थ प्रॉब्लम है ट्रंकिंग कंडेंसेशन। कई बार क्या होता है कि आपने जो कवर लगाया होता है अपने AC के इलेक्ट्रिकल केबल्स पे या फिर कॉपर कंडक्ट्स में, उसमें से जब आप AC चालू करते हैं कंडेंसेशन प्रोसेस की वजह से पानी टपकने लगता है। इसमें क्या होता है कि हवा में मौजूद मॉइस्चर ठंडा होकर पानी बन जाता है और कवर के अंदर से टपकने लगता है। ये air conditioner का एक कॉमन इश्यू है, पर इसे ठीक करवाना चाहिए। या तो ये पाइप स्टिक से इंसुलेट नहीं किए होंगे या फिर ट्रंकिंग सिस्टम में कोई ब्लॉकेज रह गया होगा। तो इसे आपको तुरंत तो नहीं पर नेक्स्ट सर्विस में विदाउट फेल ठीक करवाना है। फिर एट्थ प्रॉब्लम है वीक capacitor. तो एक ख़राब या वीक capacitor चेक करने के symptoms बहुत ही आसान है। क्या होगा कि indoor यूनिट का फैन चालू होगा पर यह रूम टेम्परेचर पे एयर ब्लो करेगा, पर outdoor यूनिट बंद होगा। और अगर आप outdoor यूनिट को नोटिस करें तो यह हर 30 सेकंड पे बजिंग साउंड प्रोड्यूस करेगा। आपको लगेगा जैसे यह स्टार्ट होने की कोशिश कर रहा है पर वापस बंद हो जा रहा है। तो ये फॉर श्योर ये outdoor यूनिट में capacitor ख़राब हो चुका है, इसे इंस्पेक्ट करके चेंज करवाना है। इसमें कई बार क्या हो सकता है कि outdoor यूनिट का फैन भी चल रहा है पर कंप्रेसर नहीं स्टार्ट होगा, मतलब ये भी एक वीक capacitor की साइन है। Then problem number nine is issue with condenser fan motor. इसमें जनरली क्या होगा कि indoor फैन ठीक से वर्क कर रहा है, outdoor यूनिट में कंप्रेसर भी वर्क कर रहा है, पर outdoor यूनिट में कंडेंसर फैन जो है इसकी मोटर ख़राब है। इसलिए क्या हो सकता है कि घर के अंदर हो सकता है AC ठीक से काम करे पर outdoor यूनिट बहुत ज़्यादा गर्म हो सकता है और कई बार इसमें आपको धुआं भी दिखाई दे सकता है। ये हो सकता है आपने बहुत दिनों से, मतलब एक या दो साल तक AC स्टार्ट नहीं किया है और इसका कंडेंसर फैन जो है वो चौक हो गया है। तो फर्स्ट टाइम जब आप AC स्टार्ट करोगे और ये कंडेंसर फैन अगर स्टार्ट नहीं होता तो इसे थोड़ा सा धक्का मार के भी आप देख सकते हैं कि ये घूमने लगता है और ये पूरी सीज़न फिर से ठीक से काम करने लगता है। पर इस चीज़ का हमें नो डाउट ध्यान तो रखना ही है। और हमारा last and the tenth common problem जो है वो है ac ट्रिपिंग प्रॉब्लम। क्या आपका AC बार बार ट्रिप हो जा रहा है? तो इसमें पहली चीज़ आपको जो चेक करनी है वो है करंट। तो एक एम्पियर मीटर से स्विच बोर्ड से निकलने वाले करंट को आपको चेक करना है। अगर आपके घर में वोल्टेज ज़्यादा आ रहे हैं तो कई बार ये ज़्यादा करंट के कारण ये आपके AC को ट्रिप कर देता है। ये करंट और वोल्टेज आप अपने AC के स्पेसिफिकेशन मैनुअल में चेक कर सकते हैं। उससे अगर ज़्यादा आ रहा है तो पक्का आपके वोल्टेज में इश्यू है। इससे क्या है कि आपके AC का capacitor ख़राब ना हो, इसलिए सेफ्टी के लिए ये ट्रिप हो जाता है। तो आपको यहाँ पे AC टेक्नीशियन की रिक्वायरमेंट नहीं है, बल्कि आपको एक इलेक्ट्रिशियन बुला करके अपने घर में वोल्टेज चेक करवाना है। तो दोस्तों ये थे कोई भी AC में पाए जाने वाले top ten most common problems और उसके सॉल्यूशंस। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब ज़रूर करें। This is all for today, thank you for watching.